हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आपको ये पता होना चाहिए कि नेक्स्ट ईयर 2024 में इलेक्शन होने वाला है और जो भी बच्चे अभी Class 10 या फिर ट्वेल्थ में है तो इनकी बोर्ड परीक्षा भी होगी। एग्जामिनेशन का जो शेड्यूल है वो 15 फरवरी से लेकर 10 अप्रैल तक है। वहीं इलेक्शन का जो स्टार्टिंग होगा वो करीब मार्च के महीने से ही शुरू हो जाएगा, जिसके वजह से दिक्कत ये आ रही है कि बोर्ड एग्जामिनेशंस और इलेक्शंस ये दोनों क्लैश कर जा रहा है। अब क्लैश होने की वजह से बोर्ड की परीक्षाएं जो होंगी वो जल्दी जल्दी होंगी। जहाँ पे पहले एक सप्ताह या फिर पाँच दिन का गैप्स होता था दो सब्जेक्ट के बीच में, वहाँ अब कम मिलेगा, जो कि कुछ स्टेट्स बोर्ड्स ने अपने Datesheet को ऑलरेडी रिलीज कर दिया है, जो कि वो जनवरी फरवरी के महीने में रिलीज करते थे, लेकिन वो नवंबर के महीने में ही रिलीज कर दिए हैं। तो हमें ऐसा देखने को मिला है कि जो अपनी एग्जामिनेशन की शेड्यूल रखी है वो जल्दी जल्दी रखी है, ज़्यादा गैप नहीं दिया हुआ है। सो, जिस तरह से हम यहाँ पे देख रहे हैं कि अदर स्टेट्स बोर्ड्स अपनी Datesheet को जल्दी जल्दी निकाल रही है और एग्जामिनेशंस भी जल्दी जल्दी कंडक्ट करवा रही है, बिल्कुल इसी प्रकार से सीबीएसई हो या आईसीएसई बोर्ड्स हो, ये भी अपने एग्जामिनेशंस की शेड्यूल हो या Datesheet हो ये जल्दी निकालेगी और आपके एग्जामिनेशंस भी जल्दी जल्दी लेकर ख़त्म कर देगी, ताकि इलेक्शंस आने तक आपकी जो परीक्षाएँ हैं वो ख़त्म हो जाए और बच्चों को ज़्यादा दिक्कत नहीं हो। और इसका असर कहीं ना कहीं बच्चों के रिजल्ट पर भी ज़रूर पड़ेगा, क्योंकि एग्जामिनेशंस जल्दी हो रही है, आपकी जो रिज़ल्ट भी है वो जल्दी निकाली जाएगी और इलेक्शंस के वजह से बच्चों को इसका बेनिफिट ज़रूर मिलेगा, बच्चों के रिज़ल्ट भी बेहतर होंगे। अब आपके माइंड में ये जो सवाल चल रहा था ना कि सर Datesheet कब तक निकाला जाएगा, तो Datesheet आपके नवंबर एंड में या तो दिसंबर के फर्स्ट या सेकेंड वीक से पहले निकाल दी जाएगी, इससे ज़्यादा और डिले नहीं किया जाएगा। एक बात आपको हम और बता दें, पिछला साल 2023 में जो बोर्ड परीक्षा हुई थी वो भी 15 फरवरी से शुरू हो गई थी, लेकिन मेन सब्जेक्ट की जो परीक्षाएं हैं ये 27 फरवरी से शुरू हुआ था। 27 फरवरी को पहला दिन इंग्लिश का एग्जामिनेशन था। लेकिन इस साल 2024 की जो बोर्ड परीक्षा हो रही है इसमें तो इलेक्शंस होना है, मार्च से ही शुरू हो जाएगा, जिसके वजह से इस बार क्या होगा कि 15 फरवरी से आपकी बोर्ड परीक्षा शुरू हो रही है तो ज़्यादा डिले नहीं होगा। इतना मान के चलो कि 20, 22 या फिर 16-17 से ही आपका मेन सब्जेक्ट की परीक्षाएं शुरू हो जाएंगी। तो आपके पास समय कम है, आप ये मत सोचना कि पिछला साल लेट से एग्जामिनेशन हुआ था, सब्जेक्ट के बीच में ज़्यादा गैपिंग मिला था। इस साल आप लोग को गैपिंग भी कम मिलने वाला है और जल्दी जल्दी मेन सब्जेक्ट की परीक्षाएं भी हो जाएंगी। इस वजह से अच्छे से अपने एग्जामिनेशंस की तैयारी करते रहना, बिल्कुल एग्ज़ाम के पैटर्न के अनुसार तैयारी करना। क्या है हमारे एग्जामिनेशंस का पैटर्न 2024 का नहीं पता होगा अभी तक अगर किसी भी स्टूडेंट्स को, तो वीडियो उसकी बनाई हुई है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, जाके देख लेना। और सीबीएसई के सैम्पल क्वेश्चन पेपर के अनुसार ही अपने एग्जामिनेशंस की तैयारी करना, क्योंकि सीबीएसई के सैम्पल क्वेश्चन पेपर के अनुसार ही बोर्ड एग्जामिनेशंस में क्वेश्चंस आते हैं। और इस बार सीबीएसई आपको तीन-तीन सेट दी है ताकि बच्चे अपने एग्जामिनेशंस की तैयारी अच्छे से कर सके। तो चलो आज के लिए इतना ही, और भी जो भी सीबीएसई की तरफ से हमें अपडेट्स मिलेगा तो आपको हम देते रहेंगे। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। Thank you, bye bye.